राजधानी दिल्ली फिर से बेदम, आतिश बाजी ने बढ़ाई दिल्ली वासियों की मुश्किल, एर क्वालिटी इंडेक्स फिर से साथवे आश्मान पर, अब क्या करेंगे केजरीवाल? राजधानी दिल्ली समेत पूरे देश में दिपावली धूम धाम के साथ मनाई गई, इस बार दिपावली में जो रोनक, देश के अलग-अलग कोनों में नजर आ रही थी, वह अदभूत रही, खासकर जो नजारे भगवान श्री राम की नगरिया योध्या से निकल कर आई, वो वाकई में मन को मोह लेने वाले थे, लेकिन इसके विपरीत राजधानी दिल्ली की दिवाली फिर से लोगों के लिए परिशानी का सबब बन गई, हर वर्ष की तरह दिपावली के अगले दिन दिल्ली कोहरे की चादर में सिमिट गया, राजधानी की स्तिती कुछ इस त रिला बना दिया है, इंडिया गेट के आसपास आसमान धुआ धुआ हो गया है, हालात इतने खराब हैं कि 100 मीटर दूर तक देखना भी मुश्किल हो गया, दिल्ली का हर इलाका धुंद से भर गया है, दिवाली से पहले जो एर कॉलिटी इंडेक्स 218 था, वह अब सारे रि प्रदूशन का लेवल इतना बढ़ा दिया कि अब पहले के सारे रिकॉर्ड धोस्त हो गया है, चारो तरफ सिर्फ धुंद ही धुंद नजर आ रहे हैं, दिवाली की शाम तक जो एक क्यो आई कंट्रोल में था वो अब लगातार बढ़ते जा रहा है, दिल्ली के आनंद वि विजिबिलिटी भी बहुत कम हो गई है, बता दें कि दिवाली से पहले दिल्ली NCR की स्तिती भारी बारिश के कारण ठीक हुई थी, लेकिन एक बार फिर से दिल्ली वासियों ने जो खत्रा मोल लिया है, उसका खामियाजा निश्चित तोर पर भुगतना होगा, अब देख दिल्ली वालों को दिपावली के दिन साप आसवान देखिने को मिला था, लेकिन प्रदूशन ने एक बार फिर से दिल्ली के हालात को बद से बत्तर कर दिया है, सुप्रीम कोट ने दिल्ली में पटाकों और आतिस बाजी की विक्री भंडारन और इस्तमाल पर रोक लगा द दिया था, लेकिन दिल्ली वासियों ने सुप्रीम कोट के आदेशों की भी जमकर धजियां उलाई और दिल्ली अंसियार में खूब पटाके फोडे